हेलो दोस्तों, Investing with Prem चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो जो बहुत ज़्यादा खास होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में जो है मैं जो है ऐसी दो कंपनी सेलेक्ट करके लाया हूँ जो कि जो है आने वाले टाइम के लिए बहुत ही ज़्यादा खास रहने वाली है। इसमें से एक कंपनी तो ऐसी है कि जो कि हमारे जो है सन 2023 में जो अभी लिस्ट हुई है अगस्त के महीने में, और एक कंपनी जो है वो जो है हमारा 2017 में लिस्ट हुई है और उसने तब से लेकर के अभी तक, जो मैं दूसरी कंपनी की बात कर रहा हूँ जिसको मैं दूसरे नंबर पर जो बताऊँगा, उसने जो है पाँच साल में जो है पंद्रह सौ परसेंट तक के रिटर्न बना के दे दिए हैं, जिस कंपनी को मैं सेकंड नंबर पे जो है आपके साथ डिस्कस करूँगा। और जो पहले नंबर पे डिस्कस करने वाला हूँ ये भी जो बहुत अच्छी कंपनी अभी अगस्त में ही अभी लिस्ट हुई है। तो अभी क्या है इस कंपनी में अभी तो उतने अच्छे रिटर्न नहीं बने, लेकिन इस कंपनी का बिजनेस इस तरीके का है कि आने वाले टाइम में, यानी कि आप ये मान के चलिए चार पाँच साल के बाद आप देखिएगा इसका जो रिटर्न होंगे बहुत ही ज़्यादा अच्छे रिटर्न होंगे, ठीक है, क्योंकि इसका बिजनेस देखेंगे, इसका फंडामेंटल अगर हम देखें तो बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। इसी बेस पे मैंने इन दोनों कंपनी को आज सेलेक्ट किया हुआ है। तो इन दोनों कंपनी की जो हम एक एक करके जो है डिस्कस कर लेते हैं यहाँ पे। लेकिन जो भी हमारे नए व्यूअर्स हैं, अगर अभी अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ पहले इस चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहे, और साथ के साथ जो है लाइक भी जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए फिर हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो आज की जो हमारी ये पहली कंपनी है, सबसे पहले इस कंपनी के जो है प्राइस देखिए आप, जो कि एक सौ इकहत्तर रुपये इस टाइप पे प्राइस चल रहा है। और इस कंपनी का रिटर्न आप देखिए, जो कि एक दिन का इसने जो है लगभग ढाई परसेंट के पॉजिटिव के रिटर्न बना के दिए हैं एक दिन में ही। वहीं इसका जो एक महीने का रिटर्न आप देखिए, जो कि जो है चार परसेंट के पॉजिटिव के रिटर्न है। और एक साल का इसका रिटर्न देखिए, जो कि निगेटिव में आठ परसेंट का रहा है, और वहीं पाँच साल का ये भी जो है निगेटिव में रहा है। क्योंकि ये कंपनी जो आप देख सकते हैं ये कब आई हुई है, ये अगस्त दो हज़ार तेईस में जो है ये लिस्ट हुई है, ठीक है। तो इसके रिटर्न जो अभी उतने खास नहीं बने हैं, लेकिन इसके बिजनेस के बारे में अगर मैं आपको अभी बताता हूँ तो बिजनेस आप देखिएगा इस कंपनी का बहुत ही ज़्यादा शानदार है। तो यहाँ जिस कंपनी की हम बात कर रहे हैं इस कंपनी का नाम भी आप देख सकते हैं, इस कंपनी का नाम है pyramid technoplast लिमिटेड करके इस कंपनी का नाम है, ठीक है। ये कंपनी का नाम है और इस कंपनी का जो बिजनेस है वो भी आप देख सकते हैं, जिसमें आप देखिएगा ये कंपनी जो हमारे 1997 में जो है इनकॉर्पोरेट हुई थी, और ये कंपनी जो वो हमारे मैन्युफैक्चर करती है पॉलीमर बेस्ड मोल्डेड प्रोडक्ट, यानी कि जो हमारे पॉलीमर ड्रम्स होते हैं वो ये कंपनी मैन्युफैक्चर करती है, जिनका कि यूज़ हमारा जो केमिकल हो गया, एग्रो केमिकल हो गई, स्पेशलिटी केमिकल एंड जो हमारे फार्मास्यूटिकल कंपनीज होती है वो करती हैं अपनी जो है पैकेजिंग रिक्वायरमेंट के हिसाब से। और इस कंपनी की जो है मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ भी आप देख सकते हैं। इस कंपनी ने जब जो प्रोडक्शन स्टार्ट किया था, कमर्शियल प्रोडक्शन, वो 1998 में किया था। उस टाइम इसके पास जो है सिर्फ एक यूनिट हुआ करती थी, और अभी के टाइम इसके पास जो है छः जो है मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, जिसमें से जो चार जो हैं वो हमारे जो है भरूच में है, जबकि जो दो हैं वो जो है सिलवासा एंड नागर हवेली में है। और जो है सेवेंथ मैन्युफैक्चरिंग जो फैसिलिटी है ये कंपनी जो है वो भी रेडी कर रही है, उसका काम अभी अंडर कंस्ट्रक्शन चल रहा है, जो कि अभी जो है गुजरात में है। और इस कंपनी की जो इंस्टॉलेशन कैपेसिटी भी आप देख सकते हैं, जिसमें आप देख सकते हैं ये जो है पॉलीमर ड्रम जो है वो कितने तैयार कर लेते हैं, जो कि बीस हज़ार छः सौ बारह टी पी ए जो है ये तैयार कर लेते हैं। और वहीं जो है ये आई बी सी जो कितने तैयार कर लेते हैं, जो कि बारह हज़ार आठ सौ टी पी ए तैयार कर लेते हैं। वहीं एम एस ड्रम जो है वो कितने 6200 टीपीए तैयार कर लेते हैं। और ये जो है वो मैन्युफैक्चर करते हैं पॉलीमर बेस्ड जो ड्रम है, उनकी जो रेंज है वो 20 लीटर से लेकर के 250 लीटर तक की रेंज के ये बनाते हैं, यानी इतने लीटर की कैपेसिटी रहती है इनके ड्रम्स की। और जो है ये हज़ार लीटर के जो आईबीसी कंटेनर हैं वो ये जो है ये मैन्युफैक्चर करते हैं। और इस कंपनी के जो है कुछ क्लाइंट्स हैं वो भी आप देख सकते हैं, जैसे इस कंपनी के जो खास का क्लाइंट है, जैसे कि ये पतंजलि होगी, अडानी विल्मर हो गया, जेएसडब्ल्यू हो गया, दीपक नाइट्रेट हो गया, एशियन पेंट्स हो गया, यूनाइटेड फॉस्फोरस हो गया, ठीक है, जीएसीएल हो गया, ये सारे जो इसके खास क्लाइंट हैं। और इस कंपनी ने जो है वो पिछले फाइनेंशियल ईयर में जो है लगभग जो है तीन सौ छिहत्तर क्लाइंट्स को जो है वो जो है अपनी सर्विस जो है इन्होंने प्रोवाइड कराई है। और यहाँ आप देख सकते हैं इस तरीके के जो कंटेनर्स है, जैसे ये है जो आईबीसी कंटेनर है, इस तरीके के कंटेनर ये कंपनी बना के देती है। और दूसरे टाइप का जो आप देख रहे हैं ये देखिए प्लास्टिक बैरल्स है, ये भी कंपनी बनाती है। और एक ये आ गया एम एस बैरल, ये तीन टाइप के जो है ये जो है ड्रम्स वगैरह जो ये कंपनी बना के देती है। और यही जो है इस कंपनी के जो है मेन प्रोडक्ट है। और इस कंपनी की जो है ग्रोथ भी आप नोट कर सकते हैं, जिसमें आप देख सकते हैं इसकी जो तीन साल की जो कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ देखिए आप जो 23 परसेंट से ग्रो कर रही है, वहीं इसकी जो कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ देखिएगा तीन साल की जो कि 79 परसेंट से ग्रो कर रही है। वहीं टीटीएम की इसकी जो सेल्स ग्रोथ देखिएगा जो कि बीस परसेंट से ग्रो कर रही है। वहीं इसकी जो कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ देखिएगा टीटीएम की जो कि ट्वेंटी टू परसेंट के साथ जो ग्रो कर रही है, जो कि काफ़ी ठीक है। और वहीं इस कंपनी की जो सेल्स है वो भी आप देख सकते हैं जो कि ईयर ऑन ईयर बेस पे है। और इसमें आप एक चीज़ देखिएगा जो कि काफ़ी शानदार तरीके से ये बढ़ती ही जा रही है, जो कि आप यहाँ पे देखिए 2020 में इसकी जो सेल्स है दो सौ उनसठ करोड़ से बढ़ के तीन सौ चौदह, चार सौ, चार सौ अस्सी से बढ़ते बढ़ते आज के टाइम में 522 करोड़ तक इसको जो है सेल्स इसकी होने लगी है। वहीं इसका जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो भी काफ़ी अच्छा पड़ा है, जो कि 18 करोड़ से बढ़ते बढ़ते आज के टाइम में 45 करोड़ तक हो गया है। हालांकि पिछले ईयर के मुकाबले थोड़ा सा कम रहा है ये, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और इसका जो नेट प्रॉफिट है वो भी काफ़ी अच्छा है, जो कि छः करोड़ से बढ़ते बढ़ते इसको जो है तीस करोड़ तक इसको सीधा सीधा नेट प्रॉफिट होने लग गया है। और इस कंपनी की जो है फंडामेंटल भी हम देख लेते हैं कि फंडामेंटल कैसे हैं। और ये जो कंपनी, इस कंपनी का मार्केट कैप देख सकते हैं, जो कि आप देखिएगा जो कि छः सौ बत्तीस करोड़ का इसका मार्केट कैप है, यानी कि एक स्मॉल कैप की कंपनी है और बहुत छोटी कंपनी है अभी के टाइम पे, और आने वाले टाइम में बहुत बड़ी कंपनी ये बन सकती है। और इसका जो करंट प्राइस चला वन हंड्रेड सेवेंटी टू चला, इसने जो हाई बनाया था वो two hundred thirty nine rupees का बनाया था और जो लो बनाया था वो वन हंड्रेड फोर्टी रुपीज़ का लो बनाया था। स्टॉक का जो पी है वो देखिए आप ट्वेंटी पॉइंट एट चल रहा है इस टाइम पे, और जबकि इंडस्ट्री पी आप देख सकते हैं जो कि ट्वेंटी टू पॉइंट थ्री चल रहा है, यानी वैल्यूएशन के हिसाब से भी अगर आप देखते हैं तो ये जो है सस्ते वैल्यूएशन पे अवेलेबल है इस टाइम पे, जो कि बहुत अच्छी बात है। इसकी जो बुक वैल्यू वो फिफ्टी सिक्स पॉइंट सिक्स है और इस कंपनी की जो डिविडेंड डील है वो भी कुछ नहीं है, क्योंकि कंपनी अभी बहुत छोटी है और अभी जो है एक्सपेंड कर रही है अपने आप को, ठीक है। इसके जो इक्विटी मैट्रिक्स है यानी आर ओ सी है वो देखिए आप थर्टी पॉइंट नाइन है, जबकि आर ओ ई जो है वो थर्टी फोर पॉइंट नाइन है। ये दोनों ही जो है तीस के ऊपर बने हुए, जो कि बहुत ही बढ़िया यानी एक्सीलेंट लेवल पे है। और इस कंपनी की जो फेस वैल्यू वो टेन है, यानी ये इस कंपनी ने अब तक कोई स्प्लिट नहीं दिया, आने वाले टाइम में ये कंपनी जो है स्प्लिट दे सकती है। और इस कंपनी के जो प्रमोटर है उनने अपने कोई भी शेयर जो प्लेस नहीं रखे, जो कि बहुत अच्छा साइन है किसी भी कंपनी के लिए। करंट रेशियो इस कंपनी का जो है टू पॉइंट एट वन है, जो कि एक के ऊपर ही रहना चाहिए, जो कि यहाँ पे है, जो कि काफ़ी अच्छा है। और इस कंपनी के पास फ्री कैश फ्लो भी जो काफ़ी अच्छा है, जो कि सिक्सटीन पॉइंट सेवन करोड़ है, यानी इसके थ्रू ये कैपेक्स वगैरह कर सकती है कंपनी। रिजर्व भी इसके पास बहुत अच्छे हैं, जो कि, जो कि एक सौ इकहत्तर करोड़ के हैं। वहीं इसके ऊपर जो कर्जा है वो मात्र जो फाइव पॉइंट ट्वेंटी नाइन करोड़ का इसके ऊपर कर्जा है, जो कि ना के बराबर है। और इसकी जो है डेप्ट टू इक्विटी आप देख सकते हैं, जो कि जीरो पॉइंट जीरो थ्री यानी ना के बराबर आप कह सकते हैं ये, और ये एक के नीचे रहनी चाहिए, ठीक है। तो यानी कंपनी में जो कर्ज को लेकर किसी भी तरह की कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और इस कंपनी में जो प्रमोटर का जो स्टेक है वो सेवेंटी फोर पॉइंट नाइन यानी कि आप सेवेंटी फाइव कह सकते हैं, जो कि सेबी के हिसाब से ही है कि किसी भी कंपनी में इतने ही जो है प्रमोटर रह सकते हैं। एफ I के पास भी थोड़ा स्टेक है जो कि one point three seven percent है, और डी I के पास भी, भी थोड़ा सा है जो कि थ्री पॉइंट एटीन परसेंट का स्टेक है। तो इस कंपनी की जो फंडामेंटल वो काफ़ी अच्छे हैं, कंपनी सेल्स भी अच्छी करती जा रही है, ठीक है, और इसके फाइनेंशियल्स भी काफ़ी अच्छे हैं, और इसका बिजनेस जो है वो बहुत अच्छा है, यानी आने वाले टाइम में इसका जो बिजनेस है वो काफ़ी तेज़ी के साथ जो है वो ग्रो करता चला जाएगा। तो इस कंपनी को भी जो है आप इन्वेस्टमेंट के लिए जो है अपने वॉच लिस्ट में आप ऐड करके चल सकते हैं। ये कंपनी जो है इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी रहने वाली है। आज की जो हमारी दूसरी कंपनी है, इस कंपनी का प्राइस भी आप देख सकते हैं, जो कि वन हंड्रेड सिक्सटी टू रुपीज़ का प्राइस चल रहा है। और एक दिन का रिटर्न आप देखिए, इसने जो है टेन परसेंट के पॉजिटिव के रिटर्न बना के दिए हुए हैं एक ही दिन में, ठीक है। वहीं इसका एक महीने का रिटर्न आप देख सकते हैं, जो कि बाईस परसेंट के पॉजिटिव के रिटर्न है एक ही महीने के। एक साल का इसका रिटर्न देखिए, जो कि two hundred fifty four percent के पॉजिटिव के रिटर्न है। यानी एक साल पहले किसी ने अगर इसमें एक लाख लगाया होता तो उसका वो एक लाख जो है वो साढ़े तीन लाख से ज़्यादा का बन चुका होता, ठीक है, एक, एक साल के अंदर अंदर। और पाँच साल में रिटर्न देखिए आप इसका, जो कि कितना पंद्रह सौ आठ परसेंट, यानी पंद्रह सौ परसेंट का आपकी मानिए कि पंद्रह सौ परसेंट के पॉजिटिव का रिटर्न बना, यानी कि पाँच साल पहले अगर किसी ने इसमें जो है वो एक लाख लगाया होता तो उसका वो एक लाख जो है वो सिक्सटीन लाख में कन्वर्ट हो चुका होता पाँच साल के अंदर अंदर। या इसने इतने अच्छे रिटर्न बना के दिए हैं। और ऑल टाइम का रिटर्न देखिए जो कि नौ सौ पाँच परसेंट के पॉजिटिव के रिटर्न इस कंपनी ने बना के दिए हैं। तो ये कंपनी जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छी कंपनी है, इसके रिटर्न बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। तो यहाँ जिस कंपनी की हम बात कर रहे हैं, इस कंपनी का नाम भी आप नोट कर सकते हैं। इस कंपनी का नाम आप देख लीजिए, इसका नाम है pulz electronics लिमिटेड, ठीक है। और ये कंपनी जो हमारे दो हज़ार पाँच में जो है इनकॉर्पोरेट हुई थी, जो कि आप देख सकते हैं। और इस कंपनी का जो मेन बिजनेस जिसमें ये क्या काम करती है, ये कंपनी जो है डेवलप करती है, मैन्युफैक्चर करती है हाई क्वालिटी जो ऑडियो सिस्टम्स वगैरह हैं वो ये कंपनी जो है डेवलप एंड मैन्युफैक्चर करती है। और इस कंपनी के जो प्रोडक्ट है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। इस इस तरीके के ऑडियो सिस्टम ये कंपनी जो है वो मैन्युफैक्चर करती है, डेवलप करती है। और इनका यूज़ जो ऐसे ऐसे बड़े बड़े मॉल्स हो गए, ठीक है, और ये हॉल हो गए, पिक्चर हॉल हो गए, ठीक है, इन जगहों पर जो है इनका यूज़ किया जाता है। और इस कंपनी की जो ग्रोथ है वो भी आप देख सकते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा शानदार है। इस कंपनी को मैंने इसीलिए सिलेक्ट किया था, जिसमें आप देख सकते हैं इसकी जो दस साल की जो कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ देखिए ट्वेंटी फोर परसेंट से बढ़ रही है। वहीं प्रॉफिट ग्रोथ देखिएगा आप, जो कि कितना, जो कि फोर्टी वन परसेंट से ग्रो कर रहा है। वहीं पाँच साल की जो सेल्स ग्रोथ देखिए ट्वेंटी परसेंट से ग्रो कर रही है। वहीं इसके जो प्रॉफिट ग्रोथ है पाँच साल का वो जो है थर्टी थ्री परसेंट से ग्रो कर रहा है। वहीं तीन साल की जो सेल्स ग्रोथ देखिए वो थर्टीन परसेंट से ग्रो कर रही है, जबकि इसका प्रॉफिट ग्रोथ फोर्टी सेवन परसेंट से ग्रो कर रहा है। और टी टी एम की सेल्स ग्रोथ देखिए जो कि अभी तक की सबसे ज़्यादा रही, जो कि थर्टी फाइव परसेंट से ग्रो कर रही है। वहीं इसका जो कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ देखिए टी टी का जो कि नाइन्टी टू परसेंट से ग्रो कर रहा है। वहीं इसका जो एक साल का स्टॉक प्राइस सी जी आर देखिए जो कि टू हंड्रेड फिफ्टी फाइव परसेंट के साथ जो ये ग्रो करता जा रहा है।
और इस कंपनी की जो है सेल्स भी आप देख सकते हैं, जो कि ईयर ऑन ईयर बेस पे देखिएगा जो कि बढ़ती ही जा रही है। जैसे आप यहाँ पे देखिए इसकी जो है सेल्स ग्रोथ पहले कितनी होती है 2017 में 13 करोड़ से बढ़ते बढ़ते आज के टाइम पे देखिए 46 करोड़ तक इसको होने लगे। और ये देखिए कंटिन्यूसली देखिए बढ़ती जा रही है। यहाँ पे थोड़ा जो है कोविड के बाद जो थोड़ी ये 8 करोड़ तक ये कम हुई थी, लेकिन फिर से वापस देखिए ये बहुत ही अच्छे तरीके से बढ़ती जा रही है। वहीं इसका जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो भी बढ़ रहा है, जो कि 2 करोड़ से बढ़ते बढ़ते आज के टाइम में जो लगभग 10 करोड़ तक ये पहुँच चुका है। और इसका जो नेट प्रॉफिट है वो भी आप देख सकते हैं, जो कि 1 से 1.5 करोड़ हुआ करता था, वहाँ से बढ़ते बढ़ते जो है लगभग जो है 8 करोड़ तक ये होने लग गया है। तो कंपनी का जो है सेल्स और प्रॉफिट जो है बहुत अच्छे तरीके से करती जा रही है। इस कंपनी के जो फंडामेंटल भी हम देख लेते हैं, ये जो कंपनी है बहुत ज़्यादा छोटी कंपनी है, अल्ट्रा माइक्रो कैप की कंपनी मैं इस कंपनी को कहूँगा, जिसका आप मार्केट प्राइस देख सकते हैं जो कि 170 करोड़ का है खाली, ठीक है, यानी बहुत छोटी कंपनी है। इसका करंट प्राइस 163 रुपीज़ चल रहा है और इसने जो हाई बनाया था वो 205 रुपीज़ का हाई बनाया था, लो जो था 48 रुपीज़ का इसने बनाया था। और स्टॉक का जो पी है वैल्यूएशन के साथ वो 22.8 चल रहा है और इंडस्ट्री का भी इस टाइम पे यही चल रहा है इस टाइम पे, ठीक है। तो यानी वैल्यूएशन के हिसाब से ये जो अभी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है, ठीक लेवल पे बनी हुई है। और इसकी जो बुक वैल्यू है वो आप देख सकते हैं जो कि 23 है। और ये कंपनी जो कोई भी डिविडेंड प्रोवाइड नहीं कराती, इसलिए इसका कोई भी डिविडेंड यील्ड नहीं है। और इस कंपनी के जो इक्विटी मैट्रिक्स है जो आप देख सकते हैं, जो कि यह देखिए R O C E 52.4 है, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा, यानी एक्सीलेंट से भी एक्सीलेंट मैं कहूँगा। आर ओ ई जो है 38.3, 30 के ऊपर ये भी, तो ये भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। यानी ये दोनों ही चीज़ जो इस कंपनी की बहुत ज़्यादा अच्छी है, यानी बहुत ही अच्छे तरीके से अपने फंड को ये जो है मैनेज कर पा रहे हैं। और इस कंपनी की भी जो फेस वैल्यू है वो 10 है, यानी इसने अभी तक कोई स्प्लिट नहीं दिया, आने वाले टाइम ये स्प्लिट दे सकती है। इस कंपनी के प्रमोटर ने भी अपना कोई भी स्टेक जो है वो प्लेस नहीं रखा, जो कि बहुत अच्छा है। करंट रेशियो भी इसका जो 1 के ऊपर है, जो कि 2.43 है, ये भी बहुत सही है। और पैग रेशियो के हिसाब से भी आप देख सकते हैं इसमें ये महंगी नहीं हुई है, ये 1.5 के हमेशा नीचे रहनी चाहिए, जो कि यहाँ पे जो है ये है 0.69, जो कि यहाँ पे बहुत सही है, ठीक है। हालांकि फ्री कैश फ्लो इसके बाद थोड़ा सा निगेटिव में है, इसकी कोई दिक्कत की बात नहीं है इसमें कोई। रिजर्व इसके बाद जो 14 करोड़ के हैं और इसके ऊपर डेप्ट जो है मात्र 9 लाख का डेप्ट है, मात्र 9 ना के बराबर, ठीक है। इसीलिए इसका जो डेप्ट इक्विटी है वो 000, यानी कि एक तरीके से आप कह सकते हैं इस कंपनी में एक पैसे का भी कर्ज नहीं, ये आप मान के चलिए। और इस कंपनी में जो प्रमोटर का स्टेक है वो आप देखिए जो कि 73.3% इसमें बना हुआ है, जो कि बहुत ही अच्छा है, यानी 70 से ऊपर ही है तो बहुत अच्छा है। और इसमें एफ I और डी I का कोई भी स्टेक नहीं, क्योंकि कंपनी अभी बहुत ज़्यादा छोटी है। जब ये थोड़ी और बड़ी हो जाएगी, स्मॉल कैप हो जाएगी, तो उसके बाद इसमें जो है प्रमोटर के साथ साथ जो है F I and D I जो है या म्यूचुअल फंड वाले भी है वो इसमें जो है एंटर कर सकते हैं। तो इस कंपनी के जो है मैंने इस कंपनी को इसीलिए सिलेक्ट किया कि उसके जो फंडामेंटल मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगे। इसका बिजनेस जो है यानी जो भी ये बिजनेस करे वो भी बहुत अच्छा है, आने वाले टाइम में ये भी बढ़ता ही रहेगा। इसके फाइनेंशियल्स काफ़ी अच्छे हैं, वैल्यूएशन के हिसाब से बहुत सही मिल रही है और इसने अभी तक जो है रिटर्न भी बहुत ज़्यादा अच्छे बना के दिए हैं। यानी किसी भी कंपनी के आप जो पुराना रिकॉर्ड देख के ही उसके आगे के लिए आप सोच सकते हैं कि आगे भी ये इसी तरीके का परफॉर्म करेगी। तो उस हिसाब से अगर मैं देखूँ तो कंपनी जो बहुत ज़्यादा बेस्ट रहने वाली है ये।
तो इस कंपनी को भी जो आप अपने जो इन्वेस्टमेंट के लिए जो कंसिडर कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा अच्छी कंपनी है। इसका नाम आप एक बार देख लीजिए फिर से, इसका नाम है pulz electronics लिमिटेड। तो ये जो दोनों ही कंपनियां मैंने आज बताई हैं बहुत ही ज़्यादा अच्छी कंपनी है इन्वेस्टमेंट के लिए, लेकिन ये किसी भी तरीके का बाई या सेल करने का रिकमेंडेशन नहीं है। इसमें किसी भी तरीके की अगर आप कोई बाई या सेल करना चाहते हैं तो अपनी खुद की रिसर्च एक बार जरूर कीजिएगा, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लेने के बाद ही कुछ इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। मैं कोई सेबी द्वारा रजिस्टर्ड इन्वेस्टर एडवाइजर नहीं हूँ। और हाँ, अगर आपको मेरे द्वारा दी गई ये इन्फॉर्मेशन बहुत अच्छी लगी हो या जो भी मैंने इसमें कंपनियाँ बताई हैं आपको इनके बारे में पहले नहीं पता था या मेरे द्वारा पता लगाया तो आपको लग रहा है कि हाँ जी मैं कुछ वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचा पा रहा हूँ, तो प्लीज़ जो भी हमारे नए व्यूअर्स होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पे हिट कर दीजिएगा ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। और जो है साथ के साथ लाइक भी जरूर कर दीजिएगा ताकि आपके लिए जो है मैं इसी तरीके की और वीडियोज़ जो है बना के लाता रहूँगा। ठीक है, तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।